आज एक न्यूज चेनल पर विस्वेशन दिखाया जा रहा था जिसमें ये बताया गया कि चीन में हजारों सवों को उनके प्रिवार से पूछे भी ना कहा दफनाया गया ये केवल सरकार जानती है इटली में किसी भी सव को कोई कंधा देने नहीं आ रहा वे इंसान जब जिन्दा थे तो अकेले हो गए थे और मरे तो लावारीज चलो सही है करोना ने इंसान का असली रूप दिखा दिया लेकिन भारतियों दवारा सोशल मेडिया पर करोना जैसी भहेंकर बिमारी पर मजाग चल रहा है टिक टोक पर हर दिन हजारों वीडियो हस असकर करोना पर बनाई जा रही है लाखो जोक्स फेस्बूक पर अपलोड हो रहे हैं कुछ लोग घर से बाहर निकल कर सरकार का विरोध कर रहे हैं आप सब ध्यान से सुन लो अगर महिने तक जिन्दा रहना है तो सिरियस हो जाओ वरना आने वाले दो सपताओं की कलपना करना भी मुश्किल होगी देश दुनिया में कोई मुसीबत भारत के लोगों के मजाक हसी ठिटोली का साधन बन जाती है पूरी दुनिया में कोहराम मचाए COVID-19 का जितना मजाक भारत में बन रहा है उसका आदा मजाक भी पूरी दुनिया के लोग मिलकर नहीं बना पा रहे है क्योंकि चीन, जापान, फ्रांस, इटली, इरान समेत तमाम देशों ने अपनी आखों के सामने अपनों की लासे देखी है उनको इसके खतरे का ना सिर्फ अंदाजा हुआ है बलकि उसे भुगता भी है भारत में अभी सिर्फ आठ लासे सामने आई है क्योंकि अभी हम वाइरस फैलने के सेकंड स्टेज पर चल रहे हैं कल अपना करना मुश्किल होगा जिस दिन ये तीसरी स्टेज पर पहुँचेगी जिन देशों में ये तीसरे चरण में पहुँचा उससे सो गुना बुरी हालत बारत की होगी क्योंकि यहां के लोगों को इस वाइरस के परकोप से बचने की बजाए उसकी मजाग बनाने में वक्त भीत रहा है मेरे एक दोस्त ने कल मुझसे हाथ मिलाने की कोशिस की मैंने हाथ जोड़ दिये तो उन्होंने मेरा मजाग बनाने के लिए वे दूसरे व्यक्ति के गले मिल लिये बोले देख मुझे कैसे होता है करोना उनके इस अंदाज ने मुझे भारत में करोना वाइरस के तीसरे स्टेज की कलपना का बयानक दर से सामने ला दिया वजय यह है कि वीदेश में सरकार किसी भी पार्टी की हो लेकिन वो अपनी सरकार के परतेख आदेश का गमभीरता से पालन करते हैं और जो पालन नहीं करते उनके साथ वहाँ की सेना पालन करवाना जानती है हमारे देश में हम जाती, धरम, राज्य, राजनितिक पार्टी और सेखी बगारने के लिए नेमों को तोड़ने में आनंदित होते हैं जिस दिन मजाग बनाने वाले की मा, बाप, पतनी, बेटा, बेटी या कोई और करीबी इसकी चपेट में आ गया उस दिन उनकी सारी मजाग धरी की धरी रह जाएगी और फिर चुनाओ के वक्त वे सरकार को कोशेंगे कि सरकार ने हमारे परीजन की जान नहीं बचाई या परियाप्त उपचार नहीं मिला सरकार अभी इलाज के मामले में कई देसों से आगे है लेकिन जिस तरह वहां की जंता ने वहां की सरकारों का साथ दिया उस तरह हम भी अपनी केंदर और अपनी राज्य सरकार के आदेसों का पालन करें गंबीर हो जाए वरना आने वाले दो सपता बाद वो नजारा देखने को मिलेगा जिसकी कलपना नहीं कर पाओगे पता नहीं कलपना करने लाइक बचोगे भी या नहीं पर अगर सरकार का साथ दिया सही तरीके से चले खुद पर और परिवार पर ध्यान दिया तो हमारे डोक्टरों के पास इसका पूरा इलाज है अभी तर 24 लोग ठीक करके घर बेज दिये हैं जो बरती हैं उन में से जादातर की तबियत में सुधार हो रहा है मेरा आप सभी से विनमर निवेदन है कि पलीज अपने बविश्य को बचाने के लिए अपने वर्तमान में थोड़ी सावधानी बरते क्या होगा अगर कुछ दिन दोस्तों के साथ बात नहीं कर पाऊगे फोन कर लो क्या होगा अगर कुछ दिन बाजार नहीं जाओगे नंगे तो नहीं हो इतने कपड़े तो घर पर होंगे क्या होगा अगर अपनी मांगे मनवाने के लिए कुछ दिन धरना परदर्शन विरोध नहीं करोगे जब सब ठीक हो जाए तब कर लेना क्या होगा अगर गूबने नहीं जाओगे तो जब सब कुछ नॉर्मल हो जाए तब चले जाना क्या होगा अगर दिन में दस बार हाथ दो लोगे क्या होगा अगर मजाक उडाने की बजाए लोगों को जागरूप करने के लिए मैसिज करें क्या होगा जो जागरूप मैसिज दूसरों को फोरवर्ड करते हो उसका खुद भी पालन कर लोगे क्या फरक पड़ता है कि सरकार किसकी है और वे क्या कह रहे हैं मतलब इतना रखो कि वो आपके हित के लिए कर रहे हैं क्योंकि मोत ना जाती ना धरम ना छेत्तर ना उमर ना राज्य ना इलाका ना लिंग और ना सूरत देख कर आती है इसलिए मेरी विनम्मर अपील है अभी वक्त है मान जाओ यह वीडियो देख मू टेडा करने की बजाए जितने सबद अच्छे लगे उसे पालन कर लो वरना कुछ लोगों के लिए वीडियो बनाने वाले की वीडियो पर कुर्तक और तरक करने की आदथ होती है और तरक कुर्तक भी करना है तो कर लेंगे चार महीने बाद जब सब कुछ सामानने हो जाएगा अभी अपनी अपनी परिवार मित्रों परोशियों के हीत में सोचे चैनल को सस्क्राइब नहीं करोगे तो चलेगा बस अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों के साथ इसे सेर जरूर करें अपना कीमती समय हमें देने के लिए आपका धन्यवाद